ओ बले बले मक्की दी रोटी ते सरसो दसाग आ गई है सरदिया ते गुड है नाल आज ते मैं खावांगी विंटर स्पेशल खाना मैं हूँ वेस दिल्ली में ग्लोवर रेस्टोरेंट में और आज मैं यहाँ स्पेशली मक्की की रोटी और सरसो का साथ खाने आई हूँ देखिए सबसे पहले कितना सारा वाइट बटर है इसके ऊपर और इसके साथ है यहाँ पर गुड यह है इमली की चटनी यह है चटपटा गाजर का अचार मूली मिर्ची और प्याज यानि यह विंटर स्पेशल थाली है कमप्लीट और गर्मा गर्म सरसो का साग और मक्की की खाने के लिए मुझसे बिलकुल भी इंतजार नहीं हो रहा तर देख रहे हैं आप कितना सारा देशी घी और वाइट बटर है इसके अंदर लगता है एक ही वाइट खाने के बाद 2-4 किल्लों वेट तो मेरा ऐसे ही बढ़ जाएगा मजा आगे हैं मन कर रहे हैं बड़ा बच्छा खालो वेल लोडी भी आने वाली है लोडी पर स्पेशली पंजाब का यह खाना तो खाना बनता ही है लेकिन सरसो का साग और मक्की की रोटी इसका जो स्वात सर्दियों में खाने का आता है कभी नहीं आता देख रहे हैं आप इसमें कितना सारा देशी गी है साइड में इसके साथ मैं इसके उपर डालने वाली हूँ यह इमली की चटनी अब मैं इसको मूह में डालके टेस्ट करके बताने वाली हूँ इमली के चटनी के साथ यह कैसा है जबर्दस बहुत खूब शांदार हुआ मज़ा आ गया बल्ले बल्ले अब भी आएए जल्दी से मैं हूं इसवार ग्रोवर स्वीट्स पर मैं घा रही हूं मक्की की रोटी और सर्सों का साग देसी घी से लबाला वाइट बटर साथ में इमली की चट्नी गोड़ इतना सारा सेलेड सिर्फ 160 रुपीज में याने के पैसा वसूल थाली है तो आप अगर वेस दिल्ली में रहते हैं और इस विंटर सीजन में अभी तक आपने मक्की की रोटी और सर्सों का साग ट्राय नहीं किये तो जल्दी से आ जाएए इस दुकान पर और इस रेस्टोरेंट में पड़ा वड़ से यह टेस्ट करकर आप मुझे बताएए नीचे कमिंग बॉक्स में अपना एक्स्पीरियंस मेरे साथ शेयर कीजिए इसी तरह के और वीडियो देखने के लिए हमारे खिचणी दफूट चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो पसंद आया तो लाइक कर के शेयर करें और हमारे साथ इस तरह के और कौन से वीडियो देखना चाहते हैं बताते रहें बाइबाइबाइब